Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम आपको अपने इस वीडियो में newborn baby के लिए लंगोट बनाना सिखाएंगे। लंगोट जब भी आप अपने बेबी के लिए बनाएं तो फ्रेंड्स हमेशा कॉटन का fabric यूज़ कीजिए, क्योंकि newborn baby की जो स्किन होती है वो बहुत ही सेंसिटिव होती है, इसलिए हमें कॉटन का fabric ही यूज़ करना चाहिए। तो मैंने भी यहाँ पर कॉटन का fabric लिया है। मार्केट में मिलने वाले जो लंगोट होते हैं फ्रेंड्स बहुत ही कॉस्टली होते हैं, बहुत ही महंगे होते हैं, हर कोई उन्हें अफोर्ड नहीं कर सकता। आज हम उसी टाइप का यहाँ पर लंगोट बनाने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल का आइकन ज़रूर से प्रेस करें। वीडियो को लाइक share करना बिल्कुल मत भूलिए। तो देखिए, सबसे पहले आप अपने fabric को ले लीजिए और अगर उसमें बूटी है तो आप बूटियों के अकॉर्डिंग fabric को बिछा लीजिए। हमारे यहाँ पर जो लंगोट की तैयार नाप है वो हमारी टोटल 10 इंच है। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, आप यहाँ पर fabric पे इस तरीके से 1 इंच का मार्किंग कर लीजिए और यहाँ पर हम सबसे पहले एक फ़िक्स निशान लगाएंगे 10 इंच का और इसके बाद में यहाँ पर 1 इंच आप एक्स्ट्रा ले लीजिए। तो ये जो टोटल fabric है, आप यहाँ पर टोटल fabric इस तरीके से मेज़रमेंट कर लीजिए। मेज़रमेंट करने के बाद में इसे कट कर लीजिए। यहाँ पर हम 3 लेयर लगाएंगे अपने लंगोट में। तो ये देखिए, मैंने 2 लेयर तो कट कर ली है और एक लेयर हम और लगाएंगे। तो एक लेयर हम इस वाले fabric में से कट कर लेंगे। इस तरीके से मैंने यहाँ पर 3 लेयर अपनी कट कर ली हैं। और फ्रेंड, जो इसकी देखिए यहाँ पर fabric की चौड़ाई है वो यहाँ पर तकरीबन 10 इंच की है और जो इसकी यहाँ पर लेंथ ली है वो मैं वो मैंने 12 इंच ली है। तो इस तरीके से आपको एक्स्ट्रा fabric लेना है। तो यहाँ पर देखिए, अब हम तीनों पार्ट को इस तरीके से अरेंज कर कर बिछा लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर तीनों fabric को इस तरीके से बिछा लिया है और अब हम इसे इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेंगे। सबसे पहले इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अब इस लाइन से आप आपकी जितनी भी लंगोट की लंबाई है वो यहाँ पर आप फिक्स कर लीजिए। हम यहाँ पर अपनी तैयार लंगोट की नाप 10 इंच रखेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर 10 इंच का मार्किंग करूँगी और इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लूँगी। लाइन ड्रॉ करने के बाद में इस लाइन से हम यहाँ पर 2 इंच का मार्किंग करेंगे। इस मार्किंग से हम नीचे की तरफ पौने दो इंच का मार्किंग करेंगे। हम जो ये लंगोट बना रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि हम न्यू बेबी बॉर्न के लिए बना रहे हैं, इसलिए जो ये मार्किंग है बिल्कुल आपको फिक्स करनी है। अगर आप इससे ज़्यादा करेंगे तो हो सकता है लंगोट आपकी बड़ी हो सकती है। ये मार्किंग करने के बाद में हम नीचे की तरफ 2 इंच की मार्किंग करेंगे और इस मार्किंग से हम नीचे की तरफ 2.5 इंच की मार्किंग करेंगे। अब जो हमने ये मार्किंग की है यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
इस लाइन से फ्रेंड्स हम बाहर की तरफ चार इंच का मार्किंग करेंगे। इस लाइन से हम तीन इंच का मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हम सवा दो इंच का मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हम ढाई इंच का मार्किंग करेंगे। इस तरीके से हमें ये मार्किंग करनी है। अब यहाँ से जो हमने नीचे वाली लाइन ड्रॉ की थी, यहाँ से हमें शेप लगानी है। ये हमें इस तरीके से शेप लगानी है। अब यहाँ से आपको तकरीबन पौने तीन इंच पर एक इस तरीके से मार्किंग करनी है और यहाँ से आप इस तरीके से कर्व शेप लगाइए इस तरीके से। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग हम फ्रेंड्स यहाँ पर जितना हम स्टिचिंग में दबाव रखेंगे उतना हम यहाँ पर दबाव रखते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से हमने लंगोट को कट कर लिया। अब हम इसकी स्टिचिंग की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम दो पार्ट लेंगे और दो पार्ट को हम एक साथ स्टिच कर कर एक कर लेंगे। यहाँ पर सिलाई लगाते हुए मैं इसे स्टिच कर लूँगी। तो इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पर स्टिचिंग लगाते हुए दो पल्लों को एक कर लिया है। अब हम इस वाले पार्ट को अपने इस वाले पल्ले के ऊपर इस तरीके से रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर देखिए पल्लों को जचा लिया है और यहाँ पर देखिए सेंटर का हमें एक निशान लगा लेना है और इस सेंटर से इसकी इस तरफ एक इंच और इसके इस तरफ एक इंच, मतलब सेंटर से टोटल दो इंच हमें इस तरीके से मार्किंग करना है और इस मार्किंग से हमें स्टिचिंग शुरू करते हुए लेके आना है और इस मार्किंग तक हमें स्टिचिंग लाकर फिनिश करना है। अब हम देखिए जो यहाँ पर ये राउंड सर्कल है, यहाँ पर हल्के हल्के इस तरीके से कुटके लगा लेंगे। अब हम इसे पलट लेंगे। इस तरीके से आपको इसे पलट लेना है और पलटने के बाद में एक बार इसे आपको आयरन कर लेना है। हमने अपनी लंगोट पर इस तरीके से प्रेस कर ली है और इसे सेट कर लिया है। अब फ्रेंड देखिए यहाँ पर ये ओपन वाला एरिया है, इसे हमने अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड कर कर सेट कर दिया है और अब हम इसके चारों तरफ एक पैर की यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। लंगोट को हम फिक्स करने के लिए डोरी बनाएंगे। यहाँ पर मैंने देखिए ये तीस इंच लंबी इस तरीके से एक पट्टी कट की है और इस पट्टी को हम यहाँ पर देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे।
और यहाँ पर इस तरीके से इसे एक बार और फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम कॉर्नर की स्टिचिंग लगाते हुए इसे स्टिच कर लेंगे। ये आपको स्ट्रिप बनानी है, जैसे हम बिल्कुल नाड़ा बनाते हैं उस तरीके की। तो ये देखिए हमने यहाँ पर इस तरीके से नाड़ा बना लिया है। इस नाड़े की चौड़ाई आपको ज़्यादा नहीं रखनी है। ज़्यादा नाड़े की चौड़ाई रखने से आपको बांधने में प्रॉब्लम हो सकती है और इसका लुकिंग भी ख़राब हो सकता है। एक हमने देखिए यहाँ पर इस तरीके की एक स्ट्रिप और बनाई है। इसकी चौड़ाई हमने इससे काफ़ी कम रखी है और इसे हम इस तरीके से डबल फोल्ड कर कर दो भागों में कर लेंगे। और इसे हम देखिए यहाँ से तीन इंच इस तरीके से इसकी लेंथ रखेंगे और इसे इस तरीके से कट कर लेंगे। ये स्ट्रिप हमारी तीन इंच की लंबी होनी चाहिए। अब देखिए हमारी जो यहाँ पर हमने लंगोट बनाई थी, यहाँ पर हमें सेंटर का इस तरीके से एक निशान लगा लेना है। निशान लगाने के बाद में देखिए जो हमारी ये स्ट्रिप है, इस स्ट्रिप को हम अपने इस लंगोट के सेंटर वाले निशान से तकरीबन एक इंच इस तरफ और एक इंच इस तरफ की दूरी पर इस तरीके से हमें स्टिच करना है। और इसे हमें देखिए इस तरीके से और नीचे की तरफ हमें इस तरीके से यूँ फोल्ड करते हुए यहाँ पर हमें स्टिचिंग लगानी है। ये देखिए हमने यहाँ पर अपनी ये स्ट्रिप को स्टिच कर लिया है और ये देखिए इस तरीके से है। और अब हम यहाँ पर देखिए जो हमारा ये सेंटर का निशान है और अब हम यहाँ पर देखिए अपनी इस नाड़े को इस तरीके से डबल फोल्ड कर कर सेंटर का निशान लगा लेंगे। और ये देखिए सेंटर का निशान लगाने के बाद में हमें इसे यहाँ रखना है। देखिए आधा इंच नीचे की तरफ छोड़ना है हमें इसे इस तरीके से, और इसे इस तरीके से हमें यहाँ तक इस तरीके से इसे राउंड शेप में हल्का सा इसे स्टिच करना है इस तरीके से। इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पर स्ट्रिप को स्टिच कर लिया है राउंड शेप में। इस स्ट्रिप को यहाँ पर नाड़े को राउंड शेप में इसको स्टिच करने का मीन इतना है, जब आप इस डायपर को बच्चे को पहनाएंगे तो ये जो स्ट्रिप है ये यहाँ से इसको कवर करेगा, कमर से कवर करेगा, इसलिए हमने ये राउंड में इसे स्टिच किया है। और अब इस देखिए यहाँ पर इस डोरी को इसके अंदर, इस लुप्पी के अंदर डालिए और इस वाली डोरी को इस लुप्पी के अंदर डालिए। और डालने के बाद में देखिए जितनी बच्चे की कमर है उसी कमर के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर लूजिंग छोड़ते हुए इस नाड़े को नोट लगा लीजिए। तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। हम फिर आपसे मिलेंगे एक नई वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। तब तक हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।